नवरात्र पर Delhi में शक्ति रिक्शा। जी हां, नवरात्र के मौके पर Delhi को मिली है एक नई सौगात। Delhi में अब शक्ति रिक्शा चलेगा। आप पूछेंगे शक्ति रिक्शा मतलब क्या होगा, तो इस रिक्शे में जिसमें इस वक्त मैं बैठी हुई हूं ऐसा ही होगा Delhi का शक्ति रिक्शा। अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसे रिक्शे तो Delhi के हर गली कूचे मोहल्ले में मिल जाते हैं जिसे लोग बैटरी रिक्शा कहते हैं। तो उसका जवाब भी है, ये बैटरी रिक्शा बिल्कुल अलग है। इस रिक्शे को सिर्फ और सिर्फ लड़कियां चलाने वाली हैं, वो भी मार्शल आर्ट की ट्रेनिंग वाली लड़कियां। और भी बहुत कुछ खूबियां हैं इस रिक्शे में, देखिए।
रिक्शे पर सवार Delhi के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal. सी एम को ले जा रहा ये रिक्शा कोई मामूली नहीं, वो बैटरी रिक्शा नहीं जिस पर हम आप रोजाना बैठते हैं। नवरात्र से ठीक पहले Delhi में दिखने वाला ये सफेद बैटरी रिक्शा कई मामलों में अलग है। Delhi में इसे स्मार्ट ई रिक्शा का नाम दिया गया है। इस रिक्शा में कई खास बातें हैं जो साधारण ई रिक्शा में नहीं है। कैसे ये रिक्शा लड़कियों के लिए दूत बनकर सामने आया है, इस पूरी कहानी से पहले Delhi के परिवहन मंत्री Gopal Rai को सुन लीजिए।
ये अभी पहला महिलाओं का बैच ट्रेंड तरीके से रजिस्टर्ड लाइसेंस के साथ ये शुरू हुआ है। कल हमें जाना था वहां पर, लेकिन कल कुछ परिस्थितियां ऐसी बनी कि नहीं जा पाए, तो आज सी एम साहब के साथ आज इनका फॉर्मल लॉन्च हुआ है।
Gopal Rai जिस रिक्शा पर बैठे हैं उसे अभी ट्रायल के तौर पर Delhi में चलाया गया है। ये रिक्शा ऊपर से तो आपको उसी तरह दिखेगा जैसा दूसरे ई रिक्शा दिखते हैं, लेकिन इसमें कई चीजें नहीं हैं। देखिए क्या फर्क है साधारण ई रिक्शा में और स्मार्ट ई रिक्शा में। साधारण ई रिक्शा में चार सीटें हैं, स्मार्ट ई रिक्शा में भी चार सीटें। अब देखिए, ई रिक्शा में ड्राइवर के लिए एक सीट होती है, लेकिन अमूमन उस पर दूसरे पैसेंजर आपको बैठे दिखेंगे। लेकिन स्मार्ट ई रिक्शा में ऐसा नहीं, क्योंकि ड्राइविंग सीट पर सिर्फ लड़कियां बैठेंगी। ई रिक्शा को चलाने के लिए कोई बड़ी ट्रेनिंग नहीं, लेकिन स्मार्ट ई रिक्शा को चलाने के लिए पांच महीने की विशेष ट्रेनिंग दी गई है। ई रिक्शा में कोई जी पी एस और सी सी टी वी नहीं, लेकिन ई स्मार्ट रिक्शा में सुरक्षा को देखते हुए जी पी एस और सी सी टी वी लगाए गए हैं। ई रिक्शा का लाइसेंस कोई भी साधारण आदमी ले सकता है, लेकिन ई स्मार्ट रिक्शा का लाइसेंस फिलहाल सिर्फ लड़कियों को।
रिक्शा में मैं इस वक्त बैठी हूँ, ये कोई आम रिक्शा नहीं है, ये स्मार्टी रिक्शा है और आप देख सकते हैं खासियत इसकी, इसको यशोधा चला रही है, कोई पुरुष नहीं चला रहे। इस रिक्शे की बात करें, स्मार्टी ई रिक्शा की बात करें, बेहद हाईटेक ये रिक्शा है। आ, मैं दर्शकों को दिखाना चाहूंगी यहाँ पर सी सी टी वी कैमरे लगे हुए हैं, जी पी एस इस रिक्शा में लगा हुआ है।
सबसे बड़ी बात ये कि ये रिक्शा लड़कियों के लिए बड़ी राहत लेकर आया है, वो भी कई मायने में। पहला तो ये, इसे चलाने वाली सिर्फ लड़कियां होंगी। ऐसी लड़कियां और महिलाएं जो कल तक घर से निकलने से डरती थी।
जो पहले कोई डरती थी मैं घर से निकलने में, आज मैं मेरे को जो हमारे मंजू सर से जो हमारे को ट्रेनिंग मिली है उससे मुझे बहुत फायदा हुआ है।
गीतम श्रीवास्तव के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, India News.
एक बहुत अच्छी पहल है Delhi सरकार की ओर से। एक छोटे से ब्रेक। आपने Delhi में चलने वाले पुराने बैटरी रिक्शा और नए ई स्मार्ट रिक्शा में अंतर तो ब्रेक से पहले समझ लिया, लेकिन अभी बहुत सी चीजें हैं जो बाकी हैं जिसे जानना बेहद जरूरी है। सबसे बड़ी बात यह कि ये रिक्शा लड़कियों के लिए बड़ी राहत लेकर कैसे आया है।
Delhi की लड़कियों के लिए कैसे ये रिक्शा बड़ी राहत लेकर आया है, उसकी दूसरी वजह समझिए। इस रिक्शे में सुरक्षा वजहों से जी पी एस लगा दिया गया है, साथ में सी सी टी वी भी। अगर ओपन रिक्शा में आपके साथ कोई बदसलूकी होती है या चेन स्नेचिंग जैसी घटना होती है तो बदमाश का चेहरा इस रिक्शे के सी सी टी वी में कैद हो सकता है। जी पी एस के जरिए रिक्शा स्टैंड में रिक्शे के लोकेशन की पूरी जानकारी होगी। अब देखिए सबसे बड़ी सुरक्षा कहाँ है, वो इस ड्राइवर के हाथ में है। ये कोई मामूली ड्राइवर नहीं, ये मार्शल आर्ट की ट्रेनिंग की लैश महिलाएं हैं जो गुंडे बदमाशों को मौके पर ही करारा जवाब दे सकती हैं।
ट्रेनिंग किस तरह से हुई, क्योंकि महिलाएं गाड़ी चला रही हैं, ई रिक्शा चला रही हैं, सुरक्षा को लेकर डर लगता होगा क्योंकि तमाम तरह की वारदात भी होती रहती है Delhi में।
नहीं मैम, हमारे को अपनी सुरक्षा के लिए तो बताया गया है ताकि जो लेडीज और बैठेंगी उनकी सुरक्षा के लिए भी हमें ट्रेनिंग दी गई है।
तो सुरक्षा के लिहाज से भी एक बेहतर कदम। एक छोटे